प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। माँ इंद्राक्षी आपको वैभव दें, आपके जीवन में शांति आए, आपके समस्त सकल कार्य माँ भगवती की कृपा से पूर्ण हो। आज का पंचांग 20 दिसंबर 2019, दिन शुक्रवार, पौष मास, कृष्ण पक्ष, संवत 2076, तिथि नवमी, नक्षत्र हस्त, राहु काल साढ़े दस से बारह, दिशाशूल पश्चिम दिशा। हमने आपसे कहा था कि हम आपसे कुछ कराना चाहते हैं, हमने आपसे कहा था हम आपसे कुछ मांगना चाहते हैं। बहुत लोगों ने तो हमें गुरु रूप में स्वीकार किया है, बहुत लोगों ने गुरु दीक्षा की हमसे डिमांड की है। सभी को हमारा बहुत बहुत शुभ आशीष है। लेकिन अब पहले आप हमें कुछ दीजिए, हम आपसे कुछ लेना चाहते हैं। क्या लेना चाहते हैं? हमने आपसे पाँच सात रोज पहले कहा था हम आपसे कुछ कराएंगे, हम आपसे मंत्र लेखन कराएंगे, और जब आप मंत्र लेखन करेंगे तो इससे बहुत बड़ी शक्तियों का विकास होगा और एक सुंदर परिणाम हमारे देश को भी प्राप्त होगा। विश्व में एक शांति की बयार आती है और हमारी आध्यात्मिक और भौतिक मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। समझे आप? बहुत सुंदर समय आ रहा है 26 दिसंबर 2019, ग्रहण काल की बेला। तकरीबन तकरीबन ये ग्रहण पूरे देश में पौने तीन घंटे के आसपास व्याप्त रहेगा। तकरीबन कहीं 8 बजे से प्रारंभ होगा तो पौने ग्यारह के आसपास तक रहेगा, कहीं साढ़े आठ से प्रारंभ होगा तो साढ़े ग्यारह बजे के आसपास तक ये ग्रहण चलेगा। तो मंत्र लेखन की मैं आपको 2-3 डेट दे देता हूँ, उस समय से आपको ये मंत्र लेखन प्रारंभ करना है। डेट सुन लें, 26 दिसंबर ग्रहण के समय में तकरीबन नौ सवा नौ बजे से या साढ़े आठ बजे से आप मंत्र लेखन शुरू करें। ज़्यादा ना लिखें, केवल एक माला मंत्र लिख लें 108 बार। छोटा सा मंत्र है, क्या? ओम नमः शिवाय। लाल पेन से लिखें, कॉपी पर लिखें, महिलाएं नमः शिवाय लिखें पंचाक्षरी मंत्र, और पुरुष षडाक्षरी मंत्र लिखें ओम नमः शिवाय।
तारीख 26 सुबह सवा आठ से पौने ग्यारह के बीच में 108 मंत्र ज़रूर लिख लें। लिख करके कॉपी को प्रणाम करके बंद करके रख दें या कॉपी खुली रखें। उसके बाद जो आपको अपनी साधनाएं करनी है वो करें। और ग्रहण के हमारे दोनों part, part one, part two. Part two में उस दिन आपको एक विशेष प्रकार के मंत्र की सिद्धि, यंत्र की सिद्धि करनी है, सूर्य यंत्र की। मंत्र करना है, यज्ञ करना है, कैसे करना है, वो सारी चीज़ें जानकारी पार्ट टू में आपको मिल जाएंगी, वो आप देख लीजिएगा। तारीख 26 और 26 तारीख यदि आपसे चूक जाए तब संडे का दिन ले लें, तृतीया है, स्वर्ण नक्षत्र है, उस दिन से आप भी मंत्र लेखन कर सकते हैं। अब ये मंत्र लेखन करना कैसे है? लाल कलम हो, कॉपी के ऊपर गिनती डालते जाना है। एक, जैसे हमने लिखा वन, ओम नमः शिवाय, उसी के बाजू से टू, ओम नमः शिवाय, थ्री, ओम नमः शिवाय, चार, ओम नमः शिवाय, पाँच, ओम नमः शिवाय। महिलाएं नमः शिवाय, नमः शिवाय, नमः शिवाय। अब आपको क्या करना है, कम से कम हर व्यक्ति 21 लोगों को, 31 लोगों को प्रोत्साहित करे ये मंत्र लेखन के लिए। और थोड़ा सा बड़ा दिल रखते हो तो लाल इस पेन, चाहे बॉल पेन हो, जेल पेन हो, कैसा भी हो, और एक कॉपी, चाहे लाइनिंग वाली हो या विदाउट, विदाउट लाइनिंग वाली हो, कैसी भी हो, और संकल्प करके लिखें कि मैं 1008 मंत्र लिखूंगा, मैं 1008 मंत्र लिखूंगी, मैं 11000 मंत्र लिखूंगा, मैं सवा लाख मंत्र लिखूंगा। अब इसे बांट दीजिए आप अपने रिश्तेदारों में, भाइयों में, दोस्तों में, यारों में, बच्चों में, बेटियों में बांट दीजिए कि बेटा एक कॉपी और पेन भेज रहा हूँ, तो बेटा उस पूरी कॉपी पे जितने तुमसे लिखे जा सके, 200, 400, 500, 1000, 2000, बेटा मंत्र लिखें। और तारीख 40 दिन के अंदर अंदर, 40 दिन हम आपको देते हैं, ज़्यादा समय नहीं देंगे, सवा महीना हम आपको दे रहे हैं। सवा महीना भर ये मंत्र आप लिखें जितने ज़्यादा हो सकते हैं, और फिर अपना पूरा एक बंडल बना करके, जैसे आपने 10 लोगों को कॉपियाँ बांटी, या हो सकता है आपके वो लोग कॉपी लेने से मना करें, खुद कॉपी खरीद के लिखें, वो भी चलेगा।
तो हमें आप पूरा मंडल बना करके हमारे स्थान पर कोरियर करिएगा और पूरा उसमें लिख दीजिएगा कि ये पूरे के पूरे जो मंत्र हैं ये सवा लाख लिखे गए हैं, या ये चाहे ओम नमः शिवाय हो या नमः शिवाय हो, गिनती एक ही मानी जाएगी, या ग्यारह हज़ार लिखे गए हैं, ये हमारा एड्रेस है, ये हमारा पता है। आपके वो बाय the way ग्यारह लोगों ने लिखे हैं, हम ग्यारह के ग्यारह लोगों के नाम से यज्ञ हमारे संस्थान में होगा, हवन होगा और उनके नाम से भगवान शिव से प्रार्थना होगी कि इनकी काया निरोगी रहे, इनके समस्त कार्य सिद्ध हों। और उसके बाद हम एक पंचमुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छे से प्राण प्रतिष्ठित करके अपने संस्थान की तरफ से आपको आपके पते पर भेजेंगे। भेजेंगे हम एक ही पते पर, और आपके यदि ग्यारह लोगों ने वो लिखा है तो हम वो जो रुद्राक्ष हैं उन लोगों के अलग-अलग नाम कॉपी में हों, क्योंकि इस चीज़ में बेमानी नहीं होनी चाहिए, ये ईमानदारी का कार्य है। आपने ग्यारह लोगों से मंत्र लिखवाया है तो अपनी हर कॉपी में जहाँ मंत्र का एंड हो वहाँ अपना वो मोबाइल नंबर और अपना नाम और पता लिख दे। और हर कॉपी पर बाय the way एक व्यक्ति ने चार कॉपी लिखी है तो चारों कॉपी पर वो अपना लास्ट में नाम, पता, फ़ोन नंबर लिखे। और बाय the way ग्यारह लोगों ने लिखा है, पांच लोगों ने लिखा है, तो हम जो एक रुद्राक्ष भेजेंगे वो एक ही पते पर पांचों रुद्राक्ष भेजेंगे। वो उसको भेजेंगे जो उन ग्यारह व्यक्तियों को कमांड करेगा, जो मेन, मेन रोल अदा करेगा। उसको हम पांच रुद्राक्ष बाकायदा प्राण प्रतिष्ठित करके भेजेंगे। और प्राण प्रतिष्ठा की दर्शकों को कोई वैल्यू नहीं होती, ये मूल्यवान रुद्राक्ष होता है। इन बिटवीन कुछ और समझ में आया वो भी आपको देने का प्रयास करेंगे, लेकिन रुद्राक्ष भगवान शिव का विशेष प्रसाद है। और फिर आप अपने आप उन लोगों को भिजवा देना रुद्राक्ष, ठीक है। और जब आप रुद्राक्ष उन्हें भिजवाएं वो पहन सकते हैं। उनकी एवज में उनके घर से कोई बेटा, भैया, बाबू, पिता, पुता, पिता, पुत्र कोई भी पहन सकता है। बहुत अच्छा रुद्राक्ष रहता है ये। लेकिन हमारा संकल्प है कम से कम सवा करोड़ मंत्र लेखन होना चाहिए। सवा करोड़ मंत्र लेखन चालीस दिन, थोड़ा सी दिन हम बढ़ा सकते हैं, गुंजाइश देखी जाएगी, लेकिन शुभ मुहूर्त में। तो 26 तारीख से ग्रहण काल की बेला से ये मंत्र लेखन का कार्य हम आपको सौंपते हैं। हम भी अपने बिहाफ पर अपने लोगों से लिखवाएंगे, स्वयं भी लिखेंगे, और उसके बाद एक विशाल, एक बहुत विशेष प्रकार के यज्ञ का आयोजन आप सबके प्रेम से आप सबकी मंगल कामनाओं को पूर्ण करने हेतु किया जाएगा। लेकिन कोशिश ये की जाए कि 40 दिन पूरा मंत्र लेखन करें और 40 दिन के बाद हमारे पास वो जैसे जैसे सब किताबें आ जाएंगी उसके बाद फिर हम यहीं से डिक्लेयर करेंगे कि भाई ये व्यक्ति है, इसने यहाँ से ये मंत्र लेखन किया है और इसने विश्व एक विश्व की सभ्यता के लिए, विश्व की खुशहाली के लिए इस व्यक्ति ने इतने सारे मंत्र लिखे हैं, है ना। देखो ये जीवन है, शरीर एक पानी का बुलबुला है, कब शांत हो जाए। तो ये जो हमें कार्य करना है इसमें दो ही संकल्प होंगे। नंबर वन, हे भगवान शिव, आपकी कृपा से हमारी समस्त कामनाएं पूर्ण हो और इस पूरे विश्व के अंदर सुख शांति का वातावरण उत्पन्न हो। हमारे देश में छोटी-छोटी बच्चियों के ऊपर किस प्रकार के घिनौने चीज़ें हो रही हैं, आपको बताते अच्छे नहीं लगते। तो हमारे देश में जो पापी प्रवृत्ति है, जो भी इस प्रकार के लोग हैं देश में विदेश में जहाँ पर भी हों, इस प्रकार के हिंसक प्रवृत्ति के लोग हों, उनके अंदर बैठा जो एक जानवर है उसको दिमाग मिले वो मर जाए, यानी कि उसके अंदर बैठा एक जो जानवर है उसको ख़त्म करना है, उसकी उस मानसिकता को नष्ट करना है। समझ गए? मतलब ये है हमारा। और सभी को भगवान सद्बुद्धि दें, पूरे विश्व का कल्याण हो, हमारे देश में एक विशेष प्रकार की शांति उत्पन्न हो, हमारा देश तरक्की करे और हम सबकी भौतिक आध्यात्मिक इच्छाएं पूर्ण हों। एक विशेष संकल्प हेतु ओम नमः शिवाय पढ़ते रहें, लिखते रहें, पढ़ते रहें, लिखते रहें, पढ़ते रहें, लिखते रहें। और इस 40 दिन के संकल्प में कौन-कौन हमारा साथ देना चाहता है हमारे संस्थान में कृपया वो अपना नाम, फ़ोन नंबर दर्ज करा दें ताकि हमें पता लगे आप इतने लोगों से इस मंत्र लेखन का कार्य कराना चाह रहे हैं। डरिए मत। बहुत लोग हो जाते हैं, अरे कहाँ तुम किस चक्कर में पड़ गए भाई, आप क्या करने लग गए भाई, ये कौन सा काम तुमने पकड़ लिया। अगर ऐसी बातों में रहोगे तो जीवन में आगे नहीं बढ़ पाओगे। आप कहिए कि मैंने भगवान का काम पकड़ा है, मैं भगवान का कार्य करने जा रहा हूँ, मैं लोगों से गाने गज़लें नहीं लिखवा रहा हूँ, मैं मंत्र लेखन करवा रहा हूँ। और हमारे साथ कई ऐसे अध्यापक जुड़े हैं आप जिन बच्चों को पढ़ाते हैं, आपके सानिध्य में जो बच्चे पढ़ते हैं, उनसे मंत्र लेखन कराइए, उनसे मंत्र लेखन कराइए। इसी के बीच 40 दिन में हम बहुत कुछ आपको धीरे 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 बताते रहेंगे और ये सिलसिला अनवरत तरीके से 40 दिन में पूरे देश में, विदेश में, आप विदेश में बैठे भी हमारा ये कार्यक्रम सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो आपको भी सहयोग करना है, आपको भी ये मंत्र लेखन करना है। अब आप जाने और भगवान शिव जाने। आप भगवान से प्रेम करते हैं, आप शिव जी से प्रेम करते हैं, आप अपने वतन से प्रेम करते हैं, आप सबकी आंखों में खुशी देखना चाहते हैं। इस पूरे विश्व को कहते हैं ना, चैरिटी चैरिटी बिगन्स होम, कोई भी कार्य पहले अपने घर से प्रारंभ होता है। तो हमें आपसे ऐसा पैसा धन नहीं चाहिए, लेकिन कम से कम इस मंत्र लेखन का रूपी जो धन है, इस मंत्र को जो लिखना है, उसकी पूरी पुस्तकें हमारे पास भेजें और फिर हम पूरे विस्तार के साथ यज्ञ आयोजन आदि करेंगे और आपको बहुत अच्छा लगेगा। आप दो ही बार मंत्र लिखिए, आप 21 बार मंत्र लिखिए, भेजिए हमें, एक पेपर ही भेजिए, आप भेजिए हमें। भेजने से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और वो आपका भेजा हुआ कागज़ जब भगवान शिव के चरणों में रखा जाएगा, प्रसाद बन जाएगा। समझे आप? और बहुत सारी चीज़ें, इस एपिसोड बहुत बड़ा हो जाएगा, धीरे धीरे बताता रहूँगा। बस आज का ये कार्यक्रम 2-3 बार सुनना, मंतव्य बनाना कि शर्मा जी ने कोई चीज़ मांगी है तो हमें भी अब ये कार्य करना है, हमें भी मंत्र लेखन करना है। आइए दर्शकों, भगवान शिव की बात की है, जुड़े आज की ध्यानमाला में भगवान शिव से।
ॐ आत्मा त्वं गिरिजामति सहचरा प्राणा शरीरं गृहं पूजा ते विषयोपभोगरचना निद्रा समाधिस्थिति संचारपदयो प्रदक्षिणविधेः श्रोत्राणि सर्वागिरो यद्यात् कर्म करोमि तद्दखिलं शम्भोस्तवाराधनम्। चन्द्रोद्भासितशेखरे स्मर हरे गंगाधरे शंकरे सर्पे भूषितकण्ठकर्णविवरे नेतृत्ववे स्वानरे दन्ते त्वकृतसुन्दरां वरदरे त्रैलोक्यसारे हरे मोक्षार्तिं कुरु चित्तवृत्त्यमचलं मन्येस्तु किं कर्म वे। वन्दे देव उमापतिं सुरगुरुं वन्दे जगत्कारणं वन्दे पन्नगभूषणं मृगधरं वन्दे पशूनां पतिं वन्दे सूर्यशशाङ्कवह्निनयनं वंदे मुकुन्दप्रियं वंदे भक्तजनश्रयं च वरदां वंदे शिवं शङ्करम्। ॐ कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। भवं भवानी सहितं नमामि।
कवच बना लें, ध्यान करें भोलेनाथ का। ओम बोलते हुए सामान्य हो जाए, नेत्र खोल लें। बड़ा ही मैंने आपको अपना समझ करके देखो, आज तक, आज हमारे तकरीबन तकरीबन 192 एपिसोड हो चुके हैं ध्यान साधना के। इसके अलावा सैकड़ों एपिसोड हमने विगत पिछले 20-22 वर्षों में विभिन्न प्रकार के टेलीविज़नों पर दिए हैं। किसी भी हमारे एपिसोड में आपको कुछ फोड़ता नहीं दिखेगी। बहुत ईमानदारी से हमने ये वर्क किया है पिछले 20-25 वर्ष। ये हम चाहते हैं कि ये कार्य आप करें, इस कार्य के आप निमित्त मात्र बने। बस एक बार हमारा ये कहा मानिए, आपको बहुत लाभ मिलेगा। ये हम अपने लिए नहीं करा रहे हैं, पूरे विश्व की शांति के लिए करा रहे हैं। तो ये कार्य आपको करिएगा, इस यज्ञ का हिस्सा आप बने तो आपको बहुत लाभ मिलेगा। मतलब आप इस मंत्र लेखन को जरूर लिखें। आप हिंदी नहीं जानते, इंग्लिश में लिखें, संस्कृत में लिखें, तेलुगु में लिखें, उर्दू में लिखें, कन्नड़ में लिखें, मराठी में लिखें, पंजाबी में लिखें, जैसी आपकी लैंग्वेज है आप उसी भाषा में इसको लिखें। भगवान सारी भाषाएं जानते हैं, ठीक है। बस आज की इतनी ही बात थी। कल फिर आपको कुछ समझाएंगे और आप हमारे सूर्य ग्रहण के दोनों ही एपिसोड जरूर देख लीजिएगा, आपके बहुत काम आएंगे। जय मां इंद्राक्षी।
गुरु जी से मैं तब से जुड़ा हूँ जब, जब से वो एक चैनल आती थी पी सेवन, उसके उसी से मैं जुड़ा हुआ था। और गुरुदेव से हमारी जब मुलाकात हुई तो मैं आश्चर्यचकित रह गया। जब उन्होंने हमसे बताया कि आपके साथ ऐसे ऐसे हुई, तो मैं इतना आश्चर्य हो गया कि इन्हें कैसे मालूम, और इतना बढ़िया इन्होंने बताया इन्होंने, जिसके वजह से मैं आज तक उनसे प्रभावित हूँ।
और इनका बताने का शैली वगैरह इतनी बढ़िया है जो हम अपने क्लास के टीचर से भी उतना बढ़िया नहीं समझ पाते थे। ये हमें बहुत पसंद आई। और दूसरी बात कि इनके साथ जितने भी मैं जुड़ा, जब से जुड़ा रहा, जो भी समस्या आई, मैं बहुत ही अच्छा तरह से मेरे सॉल्व होते चले गए और आज तक हमारे मैं उनके आशीर्वाद से मैं बहुत सुखी हूँ। और मैं यही कहूँगा, सभी लोगों से आग्रह करूँगा कि ये पहले इनकी बात करें, समझें, देखिए कैसे उन्होंने अपना रूप दिखाया है। और मैं इनसे बहुत प्रभावित हूँ और मुझे बहुत ही फ़ायदा हुआ है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेन्द्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।